नमस्कार दोस्तों मेरा नाम राजय इश्टेगोर है सागा में जो अगला प्रस्टिक्षन आपको मिलने वाला है उस प्रस्टिक्षन में आपको खास एक औजार मिलने वाला है जिसका नाम है ग्रंत ग्रंत दिखाने से पहले मैं आपसे बोलना चाहता हूँ कि हम सब के सब एक प्रकार के सिपाही जैसे हैं सिपाही देश के लिए लड़ता है और जब वो लड़ने के लिए जाता है आकरमन करने के लिए जाता है दूसरे सेना के साथ युद करता है उसके पास औजार, शस्त्र होना बहुत जरूरी उसके बगेर वो युद्ध नहीं जीत पाएगा उसी तरह सागा में हर CP एक प्रकार का सिपाही है आप जब ग्रहकों को मिलते हैं बेचने के कुशिश करते हैं FD, RD, MIS वगरे करने को कुशिश करते हैं आपके पास भी ओजार यानि शस्त्र, अस्त्र होना जरूरी है उसी प्रकार का अस्त्र सस्त्र आपको अगले प्रसिक्षन से मिलने वाला है उनमें से पहला सस्त्र का नाम है बचत बेनिफिट, ये गरंत है ये जब आप लोगों को दिखाएंगे, अजान लोगों को भी बड़ी आसाने से बेच पाएगे गरंत, बचत बेनिफिट जो पहला है तीन सिध्धान्तों के पराधार है कि बचत आपको क्यूँ करना है, कहा करना है, कैसे करना है जब आप देखेंगे बच्चत क्यूं करना है इसके हम लोग 8 सिध्धांद बताता हैं सिध्धांद नमबर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 और ये 8 सिध्धांद तो बताते बताते चार बात साफ हो जाता है कि खर्चा कम करना चाहिए, बच्चत बढ़ाना चाहिए, कमाई के जरिये चाहिए, तो क्यों करना है बच्चत यह समझ में आने के बाद अगला जो सब्जड बात करते कहां पर बच्चत करना चाहिए, बैंकों में या NSE में, PPF में, Post Office में, RD में, FD में या कोई Cooperative Society में, तो Cooperative Society क्या है, कैसे हालत में पैदा हुआ, उसके कहानी, और भारत में किस प सागा को यहनों, बैंकों से जादा मुनाफ़ा देने में मदद करती है, वो चार सिध्धान्थ बताते हैं, यहां पर ग्रह को पता चलता है कि बच्चत कहां करना चाहिए, उसके बाद आता है आखरी बात कि बच्चत कैसे करना चाहिए, हमारे अलग-अलग FD प्लान, RD यो लोगों को विक्रे कर पाएंगे, आपके टीम की सभी लोगों को प्रसिक्षन दे पाएंगे और आपके कमाई बहुत जबर्दस तरीके से बढ़ सकता है, इसलिए अगले प्रसिक्षन में जब आप आएंगे, आपके हाथ में ये गरंत दिया जाएगा, अगले प्रसिक्ष झाल